बूढ़ी काकी ने तरह तरह के मनसुबे बांधे पहले तरकारी से पूढ़ियां खाऊंगे फिर दही और शक्कर से कचोरियां रायते के साथ मज़िदार मालूम होंगी चाहे कोई बूरा माने चाहे भला नमस्कार दोस्तों आप सुन रहे हैं कामीश दिवेदी को दोस्तों आपको सुनाने जा रहा हूँ मुईशी प्रेम चंद की लिखी कहानी बूरी काकी बुढ़ापा बहुदा बच्पन का पुन्रागमन हुआ करता है बुढ़ी काकी में जहवाज स्वात के सिवा कोई और चेश्टा शेश्ट न थी और ना अपने कश्टों की ओर आकरसित करने का रोनी की अत्रेक्त कोई दूसरा सहा रही समस्तेंद्रियां, नेत्र, हाथ और पैर जवाब दे चुके थे प्रित्वी पर पड़ी रहती और घर वाले कोई बात उनकी एक छाके प्रतिकूल करते भोजन का समय टल जाता या उसका परिणाम पूर्ण न होता अत्वा बाजार से कोई वस्तु आती और ना मिलती तो ये रोने लगती थी उनका रोना सिसकना साधर रोना न था, वे गला फाड़ फाड़ कर रोती थी उनके पतिदेयों को स्वर्ग सिधारे कालांतर हो चुका था बेटे तरुण हो होकर चल बसे थे, अब एक भतीजे के अलावा और कोई न था उसी भतीजे के नाम उन्होंने अपनी सारी संपत्ति लिख दी बतीजे ने सारी संपत्ति लिखाते समय खूब लंबे चोड़े वाते किये किन्तु वे सब वादे केवल कुली डीपो के दलालों के दिखाये हुए सब्ज बाग थे यद जबी उस संपत्ति की वावसिक आए, देड़ दोसो रुपए से कम न थी तथा भी बूड़ी काकी को पीट भर भूजन भी कठिनाई से मिलता था इसमें उनके भतीजे पंडित बुधिराम का प्राथ था अत्वा उनकी अधांगनी स्रीमती रूपा का इसका नेड़ने करना सहज नहीं बुधिराम स्वभाव के सजन थे, किन्तो उसी समय तक जब तक उनके कोस पर आचना आये रूपा स्वभाव से तीवर थी सही, पर इश्वर से डरती थी अत्यव बुड़ी काकी को उसकी तीवरता उतनी न खलती थी, जितनी बुधिराम की भल मनसाहत बुधिराम को कभी-कभी अपने अत्यचार का खेद होता था विचारते कि सी संपत्ति के कारण में इस समय भल मनस बना बैठा यदि भहत तिक आस्वासन और सूखी साहन बूति से इस्चिती में सुधार हो सकता हो उन्हें कदाचित कोई आपत्ति नहोती परंतो विशेश व्यका भैवन की सुचेश्टा को दबाये रखता था यहां तक कि यदि द्वार पर कोई भला आदमी बैठा होता और बोडिकाकी उस समय अपना रागल अपने लगती तो वह आग हो जाते और घर में आकर उन्हें जोर से डाटते लड़कों को पूड़ों से स्वाभाविक विद्वेश होता ही है और फिर जब माता पिता का यह रंग देखते तो वे बोडिकाकी को और सताया करते कोई चुटकी काट कर भागता कोई इन पर पाने की कुल्ली कर देता काकी चीख मार कर रोती पर तो यह बात प्रसिद्ध थी कि वह केवल खाने के लिए रोती अतयव उनके संताप और आर्थनात पर कोई ध्यान नहीं देता था हाँ काकी क्रोधातुर होकर बच्चों को गालियां देने लगती थी तो रूपा गटना स्तल पर आ पहुंस थी इस भैसे वह काकी अपनी जेवा ग्रिमार का कदा चित्थी प्रयोक करती थी यद्य भी उपद्रव शान्ती का यह उपाय रोने से कहीं अधिक उप्युक्त था संपूर्ण परिवार में यद्य काकी से किसी को अनुराग था तो वह बुदिराम की छोटी लड़की लाड़ली थी लाड़ली अपने दोनों भाईयों के भैसे अपने हिस्से की मिठाई चबैना बुड़ी काकी के पास पैट कर खाया करती थी यही उसका रक्षागार था और यद्य पी काकी की सरण उनकी लोलुक्ता के कारण बहुत महगी पर दी तथा भाईयों के अन्याय से सुरक्षा कहीं सुलब थी तो बस यहीं इसी स्वार्था नुकूलता ने उन दोनों में सहानभूति का आरोपन कर दिया था आत का समय था बुधिराम के द्वार पर शहनाई बज रही थी और गाओं के बच्चों का जंड विश्में पूर्ड नेत्रों से गानेकार सस्वादन कर रहा था चार पाईयों पर महमान विश्राम करते हुए नाईयों से मुक्किया लगवा रहे थे समीब खड़ा भाट विर्दा वली सुना रहा था और कुछ भावग महमानों की वाह वाह पर ऐसा खुश हो रहा था मानों इस वाह वाह का यधार्त में वही अधिकारी है दोएग अंग्रेजी पढ़े हुए नौव यूवक इन व्यवहारों से उदासीन थे वेश गमार मंदली में बोलना अत्वा समलित होना अपनी प्रतिष्ठा के प्रतिकोल समझते थे आज बुधिराम के बड़े लड़के मुक्राम का तिलकाया है यह उसी का उत्सव है घर के भीतर इस्त्रियां गा रही थी और रूपा महमानों के लिए भोजन में व्यस्त थी बट्टियों पर कड़ा चड़ रहे थे एक में बोड़ियां कचोणियां निकल रही थी दूसरे में अन्ये पकवान बनते थे एक बड़े हंडे में मसालेदार तरकारी पक रही थी घी और मसाले की छुदा वर्धक शुगंदी चारो और फैली होई थी बोड़ी काकी अपनी कोटरी में शोक में विचार की भाँ आती बैठी होई थी यह स्वाद मिस्टर सुगंदी उन्हें बेचैन कर रही थी वे मन ही मन विचार कर रही थी संभवत मुझे पूडियां न मिलेंगी इतनी देर हो गई है कोई भोजन लेकर नहीं आया मालूम होता है सब लोग भोजन कर चुके हैं मेरे लिए कुछ न बचा यह सोचकर उन्हें रोना आया परंतो अब शकुन के भैसे वह रोन सकी अहा कैसी सुगंदी है अब मुझे कौन पूसता है जब रोटियां के ही लाले पड़े हैं तब ऐसे भाग कहां कि भर पेट पूडियां मिले यह विचार कर उन्हें रोना आया कलीजे में हूक सी उठने लगी परंतो रूपा के भैसे उन्होंने फिर मौन धारण कर लिया बूडिका के देर तक इन्हीं दुगदायक विचारों में टूबी दे गी और मसालों की सुगंदी रह रह कर मन को आपे से बाहर कर देती थी मौ में पानी भर-भर आता था पूरियों का स्वाद इसमरण करके हिरदय में गुदगुदी होने लगती थी किसे पुकारूं आज लाडली बेटी भी नहीं आई दोनों छोकरे सदा दिख दिया करते हैं आज उनका भी कही नहीं पता कुछ मालूम तो होता कि क्या बन रहा है बुड़ी काके की कलपना में पूरियों की तस्वीर नाचने लगी खूब लाल-लाल फूली-फूली नरम-नरम होंगी रूपा ने भली भात भोजन किया होगा कचोडियों में अजवाइन और इलाइची की महक आ रही होगी एक पूरिय मिलती तो जरा हाथ में लेकर देखती क्यों न चलकर कड़ा के सामने ही बैठो पूरियां चंचन कर तयार होंगी कडाल से गरम-गरम निकल कर थाल में रखी जाती होंगी फूल हम घर में में भी सुंग सकते हैं परंतु वाठिका में कुछ और बात होती है इस प्रकार निड़य करके बोड़ी काकी उकड़ू बैठकर हाथों के बल सरकती हुई बड़ी कठिनाई से चौखट से उतरी और धिरे धिरे रेंगती हुई निड़ी कड़ा के पास जाबे थी यहां आने पर उन्हें उतना ही धैर हुआ जितना भूखे कुट्टे को खाने वाले के सम्मुक बैठने में होता है रोपा उस समय कारिवार से उद्विग्ण हो रही थी कभी इस कोठे में जाती, कभी उस कोठे में कभी कडा के पास जाती कभी बंडार में जाती किसी ने बाहर से आकर कहा महराज ठंड़ ही मांग रहे हैं ठंड़ ही देने लगी इतने में फिर किसी ने आकर कहा भाट आया है उसे कुछ दे दो भाट के लिए सीधा निकाल रही थी कि एक तीसरे आदमी ने आकर मुझा अभी अधोल मजीरा उतार दो विचारी अकेली इस्त्री दोड़ते दोड़ते व्याकुल हो रही थी जुझिलाती थी कुर्ती थी परन्तु क्रोध प्रकट करने का आफसर ना पाती थी भै होता कहीं पड़ उसीने यह कह यह न कहने लगें कि इतने में उबल पड़ी प्यास से स्व भूलें यह भी कटखा था कि जरा आँख हटी और चीजों की लूट मची इस अवस्था में उसने बोड़ी काकी को कड़ा के पास बैठी देखा तो जल गई क्रोध ना रुख सका इसका बेध्यान न रहा कि पड़ुचिने बैठी हुए मन में क्या गहें पुर्सों में लो लटक कर बोनी ऐसे पेट में आग लगे पेट है या भाड कोठरी में बैठते हुए क्या दम गुटता था अभी मेहमानों ने नहीं खाया बगवान को भोग नहीं लगा तब तत्द धैर नहीं हो सका आकर छाती पर सवार हो गई जल जाए ऐसी जीप दिन भर खाती नहोती तो न जाने किसकी हाड़ी में मुझ डालती गाउं देखेगा तो कहेगा कि बुडिया भर पेट खाने को नहीं पाती तभी तो इस तरह मुझ बाय फिरती है डायन न मरे न माचा छोड़े नाम बेचने पर लगी है ना कटवा कर दम लेगी इतना ठूसती है न जाने कहां भ और तो तुम्हारी पूजा पहले ही हो जाए बुडिकाकी ने सिर उठाया न रोई न बोली चुपचाप रेंगती हुई अपनी कोठ्री में चली गई आवाज ऐसी कठोर थी कि हिर्दय और मस्तिस्क कि संपूर्ण शक्तियां संपूर्ण विचार संपूर्ण भार उसी और आग करसित हो गए थी नदी में जब कगार का कोई व्रिहत खंड कटकर गरता है तो आसपास का जल समूर्ण चारों से उसी अस्थान को पूरा करने के लिए दोड़ता है भोजन तेयार हो गया है आंगन में पत्चले पड़ गई महमान खाने लगे इस्त्रियों ने जेवनार गीद गाना आरंब कर दिया महमानों के नाई और सेवकड़ भी उसी मंडली के साथ किंत कुछ हटकर भोजन करने बैठे थे परंदो सब्वेतानसार जब तक सब के सब खान चुकें कोई उठ नहीं सकता था दो एक महमान जो कुछ पढ़े लिखे थे सेवकों के देरगा हार पर जुझला रहे थे वे इस बंधन को व्यर्थ और बेकार की बाद समझते थे बोड़ी काकी अपनी कोटरी में जागर पश्चाताब कर रही थी कि मैं कहां से कहां आ गई उन्हें रूपा पर क्रोध न था अपनी जल्दबाजी पर दुख था सची तो है जब तब महमान लोग भोजन न कर चुकेंगे घर वाले कैसे खाएंगे मुझसे इतनी देर भी न रहा गया सब के सामने पानी उतर गया अब जब तक कोई बुलाने नहीं आएगा न जाओंगे मनी मनी इस प्रकार का विचार कर वा बुलाने की प्रतिक्छा करने लगी परुंति घी की रुचकर सुवास बड़ी धैर परिक्छक करने लगी उन्हें एक पल एक युक के समान प्रतित हो रहा था अब पतल बिच गई होंगी अब में मान आ गए होंगे लोग हाथ पैर धो रहे हैं नाई पानी दे रहा है मालूम होता है लोग खाने बैठ गए जेवनार गाया जा रहा है या विचार करवा मन को बहलाने के लिए लेट गई धिरे धिरे एक गीत कुन बुनाने लगी उन्हें मालूम हुआ कि मुझे गाते देर हो गई क्या इतनी देर तक लोग भुजन कर रहे होंगे जो उन्हें बुलाओं बुड़ी काक्री चलने को तयार हुई यह विश्वाज के एक मिनट में पूड़ियां और मसालेदार तरकारियां सामने आएंगी उनकी इस्वादे इंद्रियों को गुदूदाने लगा उन्होंने मन में तरह तरह के मनसुबे मादे पहले तरकारी से पूड़ियां खाऊंगी फिर दही और शक्कर से कचोरियां रायते के साथ मज़िदार मालूम होंगी चाहे कोई बुरा मानी चाहे भला मैं तो मांग मांग कर खाऊंगी यही ने लोग कहेंगी कि इन्हें विचार नहीं कहा करें इतने दिन के बाद पूड़ियां मिल रही हैं तो मुझ उठा करके थोड़ी ही उठ जाऊंगी वो कुड़ू बैटकर सरक्ते हुए आगन में आई परंतु हाय दुर्भाग के अभिलासा ने अपने पुराने स्वभाओ के अनुसार समय की मिथ्या कलपना की थी महमान मंडली अभी बैठी हुई थी कोई खा कर उंगलिया चाटता था कोई दिर्चेनेत्रों से देखता था क्या और लोग अभी खा रहे हैं या नहीं कोई इस चिंता में था कि पतल पर पूड़ियां छोटी जाती है किसी तरह इने भीतर रख लेता कोई दही खा कर चटकारता था परंतु दूसरा दो नाम मांगने में संकुच करता था कितने में बुड़ी काकी रेंगते हुए उनके बीच में आ पहुची कई आदमी चौक करूट खड़े हुए पुकारने लगे अरे ये बुड़िया कौन है कहां से आ गई देखो किसी को छून दे पंडित बदुराम काकी को देखते ही क्रोज सेत्ल मिला गए पूडियों का थाल लिये खड़े थे थाल को जमीन पर पटक दिया जिस प्रकार नरदई महाजन अपने किसी बेईमान और भगोड़े कर्जदार को देखते ही उसका टेंटुआ पकड़ लेता है उसी तरह लपक कर उन्हों काकी की दोनों हाथ पकड़े और खसीटते हुए लाकर उन्हें अंधेरी कोठरी में धम से पटक दिया आशा रूप वाठिका लूगे एक छोके में विनस्ठ हो गई महवानों ने भोजन किया घरवालों ने भोजन किया बाजे वाले धोबी चमार भी भोजन कर चुके परन्तु बुढ़ी काकी को किसी ने न पूचा बुधिराम और उपा दोनों ही बुड़ी काकी को उनकी नरलजता के लिए दंड देने का निक्षय कर चुके थे उनके बुढ़ा पेपर देंता पर हतिग्यान पर किसी को करुणा ना आई थी अक्रेली लाडली उनके लिए कोड़ रही थी लाडली को काकी से अत्यंत प्रेम था बेचारी भोली लड़की थी बाल विनोद और चंचल ताके उसमें गंद तक न थी दोनों बार जब उसके माता पिता ने काकी को निर्दैता से गसीटा तो लाडली का हिर्दै आट कर रह गया वह जुझला रही थी कि हम लोग काकी को क्या बहुत सी पूरिया नहीं देते क्या मेमान सब की सब खा जाएंगे और यदि काकी ने मेमानों से पहले खा लिया तो क्या बिगड़ जाएगा वह काकी के पास जाकर उन्हें धैर ये देना चाहती थी परंतु माता के भैसे न जाती थी उसने अपने हिस्से की पूरिया बिलकुल न खाई थी अपनी गुड़िया की बिटारी में बंद कर रखी थी उन पूरियों को काकी के पास ले जाना चाहती थी उसका हेड़ अधीर हो रहा था बुड़ी काकी मेरी बात सुनते ही उड़ बैठेंगी पूरिया देखकर कैसी प्रसंद होंगी मुझे खूब प्यार करेंगी रात को ग्यारा बज गय थे रूपा आंगन में पड़ी सो रही थी लाडली की आँखों में नीद न आती थी काकी को पूरिया खिलाने की खुसी उसे सोने न देती थी उसने गूरियों की पिटारी सामने रखी थी जब इस्वास हो गया कि अम्मा सो रही है तो वह चुपके से उठी और विचारने लगी कैसे चलू चार और अधिरा था किवल चूलों में आग चमक रही थी और चूलों के पास एक कुट्टा लेटा हुआ था लाडली की दृष्टी सामने वाले नीम पर गई उसे मालूम हुआ कि उस पर हनमाच बैठे हुए है उनकी पूँच उनकी गदा वो सपस्ट दिखलाई दे रही है मारे भय के उसने आखें बंद कर ली इतने में कुट्टा उठ वैठा लाडली को रहरस हुआ कई सोय हुए मनस्यों के बदले एक भागता हुआ कुट्टा उसके लिए धिक धैर का कारा हुआ उसने पिटारी उठाई और बोड़ी काकी की कोट्री की ओर चली बोड़ी काकी को केवल इतना इसमरड था कि किसी ने मेरे हाथ पकड़ कर घसीते फिर ऐसा मालू हुआ कि जैसे कोई पहाड पर उड़ाए लिए जाता है उनके पैर बार बार पत्थरों से टकराए तब किसी ने उन्हें पहाड पर से पठका वे मुर्चित हो गई जब वे सचियत हुई तो किसी की जरा भी आहट न मिलते थी समझी कि सब लोग खापी कर सो गए और उनके साथ मेरी तकदीर भी सो गई रात कैसे कटेगी राम क्या खाऊं पेट में अगनी धलक रही है हाँ किसी ने मेरी सुधिन ली क्या मेरा पेट काटने से धन जोड़ जाएगा इन लोगों को इतनी भी दया नहीं आती कि न जाने बुढ़िया कब मर जाए उसका ची क्यों दुखा में मैं पेट की रोटियां ही खाती हूँ कि और कुछ इस पर यह हाल मैं अंधी अपाहिश ठहरी न कुछ सुनो न भूजू इदियांगन में चली गई तो क्या बुधिराम से इतना खहते न बनता था कि काकी अभी लोग खाना खा रहे हैं फिर आना मुझे घसी था पटका उन्ही पूरियों के लिए रूपा ने सब के सामने गालियां दी उन्ही पूरियों के लिए इतनी दुरगती करने पर भी उनका पत्थर का कले जहां न पसी जा सब को खिलाया मेरी बात तक न पूची जब तक नहीं दी तब अब क्या देंगे यह वि परन्त मेहमानों के भैसे रोती न थी सैसा कानों में आवाज आई काकी उठो मैं पूडिया लाई हूं काकी ने लाडली को बोली पहचान लिए चटपटूर बैठी दुन्हों हाथों से लाडली को टटोला और उसे गोद में बिठा लिया लाडली ने पूडिया निकाल कर काकी ने पूछा क्या तुम्हारी अम्मा ने दी है लाडली ने कहा नहीं यह मेरे हिस्से की है काकी पुडियों पर तूट पड़ी पाँच मिनट में पिटारी खाली हो गई लाडली ने पूछा काकी पेट बर गया जैसे थोड़ी सीवर सा ठंड़क के स्थान पर और भी गर्मी पैदा कर देती है उस भात इन थोड़ी पूरियों ने काकी की छुदा और एक्छा को और उत्तेजित कर दिया था बोली नहीं बेटी जाकर अम्मा से और मांग लाओ लाडली ने कहा अम्मा सोती है जगाओंगी तो मारेंगी काकी ने पिटारी को फिर टटोला उसमें कुछ खुर्चन गिरी थी बार बार होट चाटती थी चटकारे भरती थी हिड़े मसूस रहा था कि और पूड़िया कैसे पाऊं संतोस से तुजब तूट जाता है तब एक्छा का बहाव अपरमित हो जाता है मतवालों को मद का इसमरड करना उन्हें मदान दवनाता है काकी का धीर मन एक्छाओं के प्रबल प्रवाह में बह गया उचित और अन्शित का विचार जाता रहा वे कुछ देर तक उसे इच्छा को रोकती रही सहसा लाडली से बोली मेरा हाथ पकड़ कर वहां ले चलो जहां मेहमानों ने बैटकर भोजन किया है लाडली उनका विप्राय समझ न सकी उसने काकी का हाथ पकड़ा और ले जाकर जूठे पतलों के पास बिठा दी दीन छोधातुर हत ग्यान बुढिया पतलों से पूरियों के टुकड़े चुन चुन कर भगचण करने लगी ओह दही कितना स्वादिस्ट था कचोणिया कितनी सलोनी खस्ता कितना सुकोमल काकी बुद्धहीन होते हुए भी इतना जानती थी कि मैं वह काम कर रही हूं जो मुझे कदापी न करना चाहिए मैं दूसरों के जूटी पतल चाट रही हूं परंतो बुढ़ा पात रिष्णा रोक कान्तिम समय है जो संपूर एक छाए एक ही केंद्र पर आलगती है बुड़ी काकी में यह केंद्र उनकी स्वादेंद्री अठी ठीक उसी सुमय रूपा की आँख खुली उसे मालूम हुआ कि लाडली मेरे पास नहीं है बच्चों की चारपाई की इधर उदर ताकने लगी कि कहीं नीचे तो नहीं गिर पड़ी उसे वहाँ न पाकर वह उठी तो क्या देखती है कि लाडली जूठी पतलों के पास किसी गाय की गर्दन पर जूरी चलते देख कर जो अवस्था उसकी होती वही उस समय हुई एक ब्रामभडी दूसरों की जूटी पतल टटोली इससे अधिक शोकमेद्र से असंभव था पूरियों के कुछ ग्रासों के लिए उसकी चचेरी सास ऐसा निक्रिष्ट कर्म कर रही है यवद्र सिथा जिसे देख कर देखने वालों के हिदे काप उठते हैं ऐसा प्रतीत होता मानो जमीन रुग गई आसमान चक्कर खा रहा है संसार पर कोई आपत्ती आने वाली है लोग के समुक क्रोध कहां करुणा और भैसे उसकी आखे भर आई इस अधर्म का भागी कौन है उसने सच्चे हिर्दय से गगन मंदल की योर हाथ उटा कर कहा परमात्मा मेरे बच्चों पर दया करो इस अधर्म का दंड मुझे मत दो नहीं तो मेरा सत्या नाश हो जाएगा रूपा को अपनी स्वाथ परता और अन्या इस प्रकार प्रत्यक्च रूप में कभी न दिख पड़े थे वह सोचने लगी हाए कितनी निर्दय हूँ जिसकी संपत्य से मुझे 200 रुपय आय हो रही है उसकी ये दुरगदी और मेरी कारण हे दया मैं भगवान मुझसे बड प्रते का तिलक था सैगड़ों मनिस्यों ने भोजन पाया मैं उनके इशारों की दासी बनी रही अपने नाम के लिए सैगड़ों रुपय व्याय कर दिये परंतों जिसकी बदौलत हजारों रुपय खाए उसे इस उत्सों में भी भरपेड भोजन न दे सकी किवली सी कारण तो ववरिधा असहाय है रुपा ने दिया जलाया अपने भंडार का द्वार खोला और एक थाली में संपोड सामक्रियां सजा कर बुड़ी काकी की ओर चली आधी राज जा चुकी थे आकास पर तारों के थाल सजे हुए थे और उन पर बैठे हुए देवगण स्वरगी परमानंद प्राप्त न हो सकता था जो बुड़ी काकी को अपने सम्मुक थाल देखकर प्राप्त हुआ रूपा ने कंठा रुद्ध स्वर्ज में कहा काकी उठो भूजन कर लो मुझसे आज बड़ी भूल हुई उसका बुरा न मानना परमात्मा से प्रार्थ ना कर दो कि भूले भूले बच्चों की भात जो मिठाईयां पाकर मार तिरसकार सब भूल जाता है बोड़ी काकी वैसे ही सब भूला कर बैठी हुई खाना खा रही थी उनके एक एक रोए से सच्ची सदिक्षाएं निकल रही थी और रूपा बैठी वर्गी द्रिश्य का आनंद लेने में निमगन थी धन्यवाद